हम आ गए हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में। आज हम सीखेंगे कट copy paste command. इसके लिए सबसे पहले आप होम मेनू में जाएंगे। ये जो कट copy paste जो कमांड है वो होम मेनू में आपको मिलेगी। तो स्क्रीन पे जो लिखा हुआ मैटर है उसे आप सबसे पहले सेलेक्ट करें। तो मैटर को हमने सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद आप जैसे ही कट पे क्लिक करेंगे तो स्क्रीन पे लिखा हुआ मैटर हट जाएगा। आप उसे वापस लाना चाहते हैं तो पेस्ट पर क्लिक करें। तो कट के द्वारा जो आपने मैटर हटाया था वो paste command से वापस आ गया है। अब हम करते हैं मैटर की कॉपी। इसके लिए सबसे पहले मैटर को सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद आप कॉपी पर क्लिक करें और कर्सर को वहां ले जाएं जहां सेलेक्ट मैटर की कॉपी करनी है। वहां जाके आप पेस्ट पे क्लिक करेंगे तो सेलेक्ट मैटर की कॉपी हो गई है। अब यही कार्य हम करेंगे शॉर्टकट की के द्वारा। सबसे पहले स्क्रीन पे लिखा हुआ जो मैटर है उसे सेलेक्ट करना है तो आप करें कंट्रोल ए। कंट्रोल ए करते ही जो आपका मैटर है वो सेलेक्ट हो जाएगा। सेलेक्ट होने के बाद आप करें CTRL+X। CTRL+X करेंगे तो मैटर हट जाएगा, कट हो जाएगा। अब आपको वो मैटर वापस चाहिए तो आप करें CTRL+V। कट के द्वारा जो हटाया हुआ मैटर है वो हम CTRL+V से लेकर के आए हैं। अब हमें करनी है कॉपी। तो कॉपी के लिए आप सबसे पहले मैटर को सिलेक्ट करें। सिलेक्ट करने के बाद CTRL+C करें और CTRL+C के बाद आप कर्सर को वहां ले जाएं जहां सेलेक्ट मैटर की कॉपी करनी है। उसके बाद वहां ले जा करके और आप करें CTRL+V। तो आप देखेंगे कि स्क्रीन पे लिखे हुए मैटर की कॉपी हो गई है।
अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन का बटन ऑन करना ना भूलें।